आमी मोंदीर के निये पॉलिटिक्स होते पर हो ना आमी मानुशीर भालो बाश निये पॉलिटिक्स होते हैं अब बाश चोड़ो भारत चोड़ो 2014 लोग सबा इलेक्शन से पहले तिरिमुल कॉंग्रेस को दिया कॉंग्रेस ने बड़ा जटका जिहां आज तिरिमुल कॉंग्रेस कॉंग्रेस छोड़ कर कॉंग्रेस जॉइन किये TMC के हेवी वेट नेता और कोलकता के मेयर फिराद हकीम के दमाद यासिर हैदर आप देखे रहे दा लोकल जेर्नलिस्ट आपको बता तो कॉलकता के मेयर और तिरिमुल के दिगद नेताओं में से एक फिराद हकीम के दमाद यासिर हैदर कॉंग्रेस में शामिल हो गए यासिर सनीवार को प्रदेश कॉंग्रेस कारियालाय में अधिरंजर चौदरी के मौजूदगी पर कॉंग्रेस में शामिल हुए तिरिमुल के कई लोगों ने हावडा से तिरिमुल नेता यासिर हैदर के साथ जुनने का इच्छ वेप किया यासिर हैदर ने कहा मुझे काम करने का मौकर नहीं मिलता था मैं तिरिमुल युवा सम्मो में था अधिर नेतित में काम करना चाहते थे फिराद हकीम के दमाद मैं खुद को एक राजनेतिक नेता के बज़ाए एक सामाजिक कारिया करता मानता हूँ मैं लोगों की साथ काम करना चाहता हूँ 2019 का गंगा धरी या भश्चार से कोई लेना देना नहीं है यहां तक की मेरा नाम भी हटा दिया गया युवार राज ये सचीव के पद से तरिमूल का देनाम कॉंग्रेस से हुआ है इसलिए मुझे उस पार्टी से प्रेजना मिलती है क्योंकि मैं राजनेती में हूँ मैं टॉली बूट नहीं जा सका इसलिए मुझे टिकेट नहीं मिला लेकिन टिकेट उसको मिलना चाहिए जो पूरी समय पार्टी के लिए काम करें मैं टिकेट के लिए कॉंग्रेस शामिल नहीं हुआ परिवार और राजनेतीक अलग-अलग हैं दोनों की आदर्श अलग-अलग हैं और क्या कुछ कहना है में फिराज हकीम के दवाद यासिर हैदर का आई ये देखते हैं वीडियो में पूरी रिपोर्ट आज कराओ में से लिएक आज के आज के आम या ओनादर्श फैंवली थे येचे ची हार आमी पूरो हंड़रान ट्वेंडी पसंड दिये मानूसर जोने काच कोद्टे चाही मानूसर शाते थाखते चाही आर मानूसर शर्यवाक होद्टे चाही सवच्षुमाइई आपनी जे काच कोई ते बादेशन ना एटा दॉलेर शीर्षोडेर सिंतों के जागी इचिन ना एटा तो आमी दुहायार उन्नीशे आमी जेटा आकुन खुले बोले दीची यहो तो आमी आकुन जोइन कोड़े नियेची कैनो आमी आज कोन तो कोनो तोला बाजी या स्कैम बाजी या एक्स भाई जे जोतो तुनमूले अपनारा देखें को कोनो आमी इन वाल्ट छीलामना अमी जेनुविली एर आगे जे पाटी दे छीलाम काच कोल लाम आमन हंडिड़ एन क्वेंटी पसंदीलाम तो दुहार उन्न सूरू को जेनी शे केनो हमान नाम ता ठाकन दे की इरेज होलहो या एकोनो आमी जानते पालनामना अमी जोगल जोसुतिऊ हां अं अध्यम्नी जो खोल दुह शाहते पालना गजार थे लंडिजो को इशाथ श्रहि ranchim जू वो स्टेट से क्योंती तौ रख्ते को आता है कि इस नहीं जाना ना हिता है जिखन के आपना कॉंटिर जोग जानते है? जे ट्रीनमुल कॉंग्रेस होटा हो तो आगे कॉंग्रेस छिलो कॉंग्रेस थेके ही तो ट्रीनमुल कॉंग्रेस होचे तो I think it is a legendary party it is the oldest party in India and I think के आमड़ा स्वभाई जोतो जोन भारुद बहुशे आचे एक्टा कॉंग्रेस प्रती एक्टा weakness एक्टा भालोबाशा उटा थागवे और शारा जीवन चाली जागवे एटा and we as a youngsters आमरा चाई कि आमरा opportunity पाई आमदेर नेता ओदीद्धा आचेन दिली ते राहूल जी आचेन सोनिया जी आचेन खारगे जी आचेन उनना देर के शामने रेखे आमरा opportunity पेले आमरा youth of India आमरा आड़ो आड़ो भालो करेकाच पूर भो तुम्ही आके आटा तो क्रॉस एक्टिमेंट सो कोच तो कहना आटा तो समगा दिगाचे उननी बोले चेन उनी बोले चेन अधिचोदिरी, राहूल गांदी, मोलिकाजु करें सर्वारी नंको लेट, चलो और गांदी मोलिकाच करो ज meश्मल मेंद स्यों आपना उर्त्ता दि आमिर लाम निये politics हो ठाड़ो आमि मानुस्डेर के निये politics हो रहो आमि मोजरीन ढूलगी पालेटीक्स होस्त हो पार भोणा आपी मानुशेर बालो बाशा निये पॉलिटिक्स देपाद। अधेला पॉन पउंचे दिलो में पॉलिटिक्स देखतो है नाग में प्रोई यो ने की को खोड़ ना को फोंचे दोन विधार्ण से नियुशेर नियुक्ता प्रोई बाले उनुशेर नियुकल कुछ दरेक्खता नियुक्ता। अधिरत दोज़विश के चुनाव से पहले जो इंडिया पार्टी बनाया गया है 26 संकतर को उसको लेकर करके आज ये अधिकर्ष नहें तर फिराद अकिम के जमाई जो है वो कॉंगेश में सामील होए क्या इंडिया पार्टी को मजबूत करने का ये पहल किया गया रहा है हमा दर्वाजा है कोई भी आ सकते सब गम स्वागत करते हैं देश को बचाने के लिए कॉंग्रेस पार्टी में सामील होना है जुरूरत समझी बच्चे यह नौजवान क्या बोले तो यह नौजवान यह कह रहेते कि कॉंग्रेस पार्टी में सामील होना यह वांक की तकाजा है सामिल होना चाहिए क्योंकि देश को बचाना है इसी इडिलोजी की मद्देना जरी है हमारे पार्टी पे सामिल हो चुके है इसका कोई दूस्ता कोई दिंकत नहीं है यह खाने पीने की कोई दिंकत नहीं है इसको यह अच्छा घर की लर्का है why ये खुबिया ये हमारे पार्टी की खासियत नहीं हुआ है हमारे देश की एधी कोई पाथी कर सकते हैं आपकी पती कोई दूसरे पाथी कर सकते हैं अदिकाए एक था विंगिए इन थे खरदीर है that the nomenclature India has become a nightmare for our Prime Minister Narendra Modi otherwise in each and every breath why he has been uttering the name India see not only that in order to distort and disparage the Alliance another nomenclature India he even had not bothered to refer India Mujahideen East India company etc etc it is nothing but a disparaging comment on India itself if you go to our Constitution you will find in the article one that is getting Bara that is India and Union of states so the way modiji has been criticizing distorting and disparaging and that was in an outrageous manner impure manner the name India demonstrates that name India itself has become in nightmare for modiji